हेलो बच्चों, आज हम लोग कक्षा बारह आरोह भाग दो का आठवां पाठ पढ़ेंगे, गोस्वामी Tulsidas. इस पाठ में आपके दो पार्ट में है ये पाठ, जिसमें पहला है Kavitavali उत्तरकांड से और दूसरा है लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप। तो बच्चों, जो Kavitavali है वो हम एक साथ पढ़ेंगे और लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप हम बाद में पढ़ेंगे। तो पहले Tulsidas जी का परिचय देखते हैं। Tulsidas जी परिचय के मोहताज नहीं है बच्चों। गोस्वामी Tulsidas का जन्म बांदा जिले में राजपुर गांव में सन 1532 में हुआ था। कुछ लोग इनका जन्म स्थान सोरों मानते हैं। इनके जन्म के विषय में बहुत से विवाद हैं। इनका बचपन कष्ट में बीता। बचपन में इन्हें माता पिता का वियोग सहना पड़ा। गुरु नरहरिदास की कृपा से इनको राम भक्ति का मार्ग मिला। इनके गुरु नरहरिदास थे, उन्होंने इनको राम कृपा का रास्ता दिखाया कि तुम राम की भक्ति करो। इनका विवाह रत्नावली नामक युवती से हुआ था। कहते हैं Tulsidas रत्नावली के फटकार से ही वे वैरागी बनकर राम भक्ति में लीन हो गए। रत्नावली बहुत खूबसूरत थी, तो ये अपनी पत्नी के प्रेम में लगे रहते थे और काम वाम नहीं करते थे कुछ। तो ऐसी कहानियां हैं, सच्चाई क्या है नहीं पता। तो उन्होंने इनको फटकार दी कि तुम कुछ काम करो। उसके बाद ये वैराग ले लिया इन्होंने। ये सब त, सब तरफ से विरक्त हो गए। विरक्त मतलब इनका कहीं पर मन नहीं लगता था, फिर इनका कहीं पर मन नहीं लगा और इन्होंने अपना मन कहाँ लगा लिया, राम की भक्ति में लगा लिया। और ये विरक्त होकर काशी, चित्रकूट, अयोध्या आदि तीर्थों पर भ्रमण करते रहे और इनका निधन काशी में हुआ। तो ये ये सब इलाका जो है वो राम भक्तों का है। तो वहां ये घूमते फिरते रहे, अपनी राम भक्ति में लीन रहे और मगहर में इनका और काशी में सन 1623 में इनका निधन हो गया। अभी इनकी कुछ रचनाएं हैं, इनकी कुछ रचनाएं बहुत प्रसिद्ध हैं, जिसमें रामचरितमानस, Kavitavali, रामलला, नहछू, गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, ये सब बहुत प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। परंतु इनके जो रामचरितमानस है ये हम हिंदुओं का एक पवित्र पुस्तक बन गई। इनकी विशेषताएं क्या थी? सबसे पहले तो राम भक्ति इनकी सबसे बड़ी विशेषता थी कि उस पर इन्होंने कविता काव्य लिखा। और उसके अलावा इन्होंने दोहा, चौपाई, सोरठा जैसे छंद लिखे बच्चों। और भाषा कौन सी प्रयोग करी? लोक भाषा का प्रयोग किया। जो अवध की अवधी भाषा थी, ब्रज भाषा थी, उसका प्रयोग किया। और वो भाषा लोगों की अपनी बोलचाल की भाषा थी, तो लोगों को बहुत आसानी से इनकी बात समझ में आने लगी। इनको लोक मंगल का कवि कहा जाता है। लोक मंगल क्यों? क्योंकि इनको समाज में जितनी भी बुराइयां चल रही हैं उनका इनको पता था और ये जो भी आदर्श चाहते थे वो अपनी कविता में ये लिखते थे। तो इनको कहा जाता है कि ये दुनिया का सबका मंगल चाहते थे, अच्छा चाहते थे। तो एक आदर्श समाज, आदर्श पिता, आदर्श भाई, आदर्श पत्नी की जो जो गुण होते हैं वो सब इन्होंने अपने काव्य में दिखाए। अलंकारों का बहुत सुंदर प्रयोग किया है। उपमा अलंकार और अनुप्रास अलंकार का बहुत सुंदर प्रयोग इनके रामचरितमानस में देखने को मिलता है। अभी जो हम Kavitavali पढ़ने जा रहे हैं उसका प्रतिपाद्य देखेंगे, यानी उसका सारांश कि हम उसमें क्या पढ़ेंगे।
तो कवित्व में कवि ने बताया कि संसार के अच्छे बुरे समस्त लीला प्रपंचों का आधार पेट की आग का दारुण व गहन यथार्थ है। अभी जो कुछ संसार में हो रहा है, अच्छा या बुरा, ये सब किस लिए हो रहा है? पेट की आग से। ये पेट की आग ही है जो हमको अच्छा बुरा करवाती। अगर बच्चों पेट ना होता तो शायद ना हम काम पे जाते, ना हम कुछ काम करते, ना हम सुबह उठते, हम आराम से पड़े सोते रहते, क्योंकि करना क्या है, पेट भरने की जरूरत ही नहीं थी हमको। दो चार कपड़े वपड़े खरीद लेते और काम चलता रहता। तो पेट की आग इतनी बड़ी है कि दुनिया का सब कुछ अच्छा बुरा जो कुछ भी हो रहा है वो सब पेट की आग की वजह से हो रहा है। और इस यथार्थ, ये जो आग है, इसका समाधान कैसे होगा? इसका समाधान केवल एक ही कर सकता है, राम रूपी घनश्याम की कृपा जल में दिखता है। यानी राम का भगवान रूपी जो घनश्याम है यानी बादल हैं, वो जब आएंगे तभी इसका हल होगा। मतलब ये जो दुख दर्द हमारे पास है, पेट का दर्द है, पेट की आग है, ये कौन शांत कर सकता है? केवल वो राम ही हमें इसको शांत कर सकते हैं। तो ये इनके काव्य में आपको देखने को मिलेगा। मनुष्य सारे काम इसी आग को बुझाने के उद्देश्य से करता है, चाहे वो व्यापार हो, खेती हो, नौकरी हो, नाचना हो, गाना हो, चोरी हो, गुप्तचरी हो, सेवा करना, किसी की नौकरी करना, गुणगान करना, शिकार करना, जंगल में जाना, ये सब काम किस लिए है? पेट की आग बुझाने के लिए है ये काम। कई बार तो बच्चों पेट की आग इतनी बढ़ जाती है कि आदमी अपनी संतान को, अपने बच्चे को बेचने तक के तैयार हो जाता है। तो ये आग इतनी बुरी है। और ये बात जो यहाँ इन्होंने कविता में कही है बहुत हद तक सच भी है बच्चों, कि आदमी जब मजबूर हो जाता है पेट की आग से तो वो सह नहीं पाता और उसे अपने बच्चे तक बेचने पड़ जाते हैं। और वो कह रहे हैं ये जो पेट की आग है ये समुद्र की बड़वानल से भी बड़ी है। समुद्र में लगने वाली जो आग है उससे भी ज़्यादा ये बड़ी आग है और इसको केवल राम रूपी घनश्याम ही इस आग को बुझा सकते हैं। जब राम रूपी घनश्याम प्रेम की वर्षा करेंगे तब हमारी ये आग जो है वो शांत हो। उसके बाद Kavitavali में आपके ऊपर दो कवित्त हैं, फिर नीचे एक तीसरा सवैया है। ये सब विधा है छंद लिखने की, ये याद रखना पड़ेगा आपको। इस सवैये में वो कहते हैं, उसके बाद वो दूसरे कवित्त में क्या कहते हैं कि अकाल की स्थिति का चित्रण करते हैं कि इस समय किसान खेती नहीं कर सकता, भिखारी को भीख नहीं मिलती, व्यापारी व्यापार नहीं कर सकता, नौकरी की चाह रखने वालों को नौकरी नहीं मिलती, लोगों के पास आजीविका का कोई साधन नहीं है, वे विवश हैं। वेद पुराणों में कही और दुनिया की देखी बातों से अब यह प्रतीत होता है कि अब तो भगवान राम ही की कृपा होगी तो ही कुशल होगी। यह राम से प्रार्थना करते हैं कि अब आप ही इस दरिद्रता रूपी रावण का विनाश कर सकते हैं। प्रभु राम से क्या कह रहे हैं कि बस अब आपका ही सहारा है, आप ही इस राक्षस से हमको बचा सकते हैं। कौन सा राक्षस? ये जो पेट की आग का राक्षस है, ये जो दरिद्रता का राक्षस है, इससे आप ही हमको मुक्ति दिला सकते हैं। उसके बाद नीचे जो सवैया है उसमें वो कहते हैं, कवि ने भक्त की गहनता और सघनता में उपजे भक्त हृदय से आत्मविश्वास का सजीव चित्रण किया। वे कहते हैं, चाहे कोई मुझे धूर्त कहे, अवधूत कहे, जोगी कहे या राजपूत कहे या जुलाहा कहे, किंतु मैं किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाह नहीं करने वाला और ना किसी की जाति बिगाड़ने वाला हूँ। मैं तो केवल अपने प्रभु राम के का गुलाम हूँ, जिसे जो अच्छा लगे वो कहे, मैं मांग कर खा सकता हूँ, मस्जिद में सो सकता हूँ, किंतु मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है। मैं तो सब प्रकार से भगवान राम को समर्पित हूँ। अभी जो आखिरी सवैया है इसमें Kavitavali का, उसमें वो ये बताते हैं कि मैं ईश्वर के प्रेम में इतना लीन हूँ कि मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, लेना एक ना देना दो। मतलब उनको किसी से कुछ लेना देना नहीं है, वो उनको मिल जाएगा तो मांग के खा लेंगे और मंदिर में जाकर के सो जाएंगे। केवल राम से उनकी लगन लगी है, बस उसी के प्रेम में वो व्यस्त रहना चाहते हैं। तो ये यहाँ पर सवैया। Kavitavali का पहला कवित्त देखिए। Kavitavali के दो कवित्त हैं और एक सवैया आपको दिया गया है यहाँ पर। पहला कवित्त ये जो लिखा है, ये पंक्तियां ये किस छंद में लिखी हुई है? कवित्त छंद में लिखी हैं। तो पहला कवित्त देखिए बच्चों, इसको कितनी सुंदर लिखी है कविताएं। इसका आप अनुप्रास अलंकार देखेंगे तो चमत्कार है। मतलब बोलने में जब आप इसको पढ़ेंगे तो पढ़ने का आनंद ही अलग आता है। कैसे पढ़ेंगे? किस भी किसान कुल बनिक भिखारी बाट, चाकर चपल नट चोर चार चेटकी, पेट को पढ़त गुण गढ़त चढ़त गिरी, अटत गहन गन अहन अखेटकी, ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचती बचत बेटा बेटकी, तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम हित, आग बड़ वागी है बड़ी है आग पेट। कितना सुंदर है पढ़ने में ही, कितना मतलब जो शब्दों का तोड़ है और जो आवृत्ति है वर्णों की, वो कितना सुंदर आपके आगे, आंखों के आगे चित्रण करता है और बोलने में और ध्वन्यात्मक प्रभाव है इसमें। अभी यहाँ बच्चों कुछ शब्द हैं जो कठिन हैं, आपको शब्दों के अर्थ याद रखने पड़ेंगे। जैसे किस भी किसान कुल, किस भी मतलब धंधा, बिजनेस, किसान कुल, किसान मतलब पता ही है, कुल मतलब परिवार, बनिक मतलब भिखा व्यापारी, बनिक मतलब बनिया, व्यापारी। तो यानी किस भी यानी धंधा करने वाले लोग, किसान उसका परिवार, बनिक मतलब व्यापारी, भिखारी आपको पता है, भाट मतलब चारण लोग, जो भाट होते थे राजाओं के दरबार में नाच गा करके राजा का मनोरंजन करते थे, उनको भाट कहा जाता था। वो राजा की चापलूसी करते थे। तो भाट, चपला, चपल नट, नट कहते हैं जो बाजीगर लोग होते थे, सड़कों पर तमाशे दिखाते थे, उनको बाजीगर कहा जाता था। चपल नट, चतुर चंचल नट, चोर पता ही है, चार मतलब जो सेवक होते हैं, चेटकी, चेटकी मतलब, चेटकी मतलब भी बाजीगर, जो तमाशा दिखाते हैं, करामात दिखाते हैं। ऐसे सब, ये सब धंधे किस लिए हैं? पेट के लिए, हमारे पेट के लिए ये धंधे हैं। इस भी व्यापारी, किसान का परिवार, बनिक मतलब व्यापारी, भिखारी मतलब भिकार, भाट मतलब नट लोग, नाचने गाने वाले लोग, चाकर मतलब नौकर, चपल नट मतलब जो नट होते हैं, नट अपना करतब दिखाते हैं, चोर, चार मतलब सेवक, चेटकी मतलब भी बाजीगर। तो जो ये सारे लोग हैं, ये सब क्यों कर रहे हैं? पेट को पढ़त गुण, गुण गढ़त चढ़त गिरी। गुण गढ़त ये किस लिए विद्या सीखते हैं? गुण मतलब विद्या, गढ़त मतलब सीखना। ये किस लिए विद्या सीखते हैं? ये विद्या सीखते हैं कि इनको, इनका पेट भर जाए, पेट को पढ़त, पेट के लिए ही वो पढ़ते हैं, गुण गढ़ते हैं, विद्याएं सीखते हैं, चढ़त गिरी और पर्वत पर भी चढ़ जाते हैं। पर्वत पर क्यों चढ़ते हैं? किसी को पागल है कोई जो पर्वत पर चढ़ेगा? उसको अपने पेट भरना है, उसको अपना पेट देखना है, कैसे पेट पालेगा, इसके लिए ही इतने सारे काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं। आप भी क्यों पढ़ रहे हैं? आपका अंतिम उद्देश्य क्या है? ये उद्देश्य नहीं कि बड़ा ज्ञान प्राप्त हो जाए। आप सबका उद्देश्य क्या है? पढ़ाई करें, नंबर अच्छे आए पाए, अच्छे जगह कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, फिर अच्छी नौकरी मिल जाए, फिर अच्छे पैसे मिल जाए, और फिर उन पैसों से हम अपना पेट पाल सकें, अपने परिवार का पेट पाल सकें। तो Tulsidas जी कह रहे हैं ये जो व्यापारी, किसान, भिखारी, नट, चप्पल, चप्पल नट, चोर, चार, चेटकी, ये सब लोग पेट के लिए पढ़ते हैं। पेट को पढ़त गुण गढ़त, गुण गढ़त मतलब विद्या सीखते हैं। चढ़त गिरी, पर्वत पे भी चढ़ जाते हैं। अटत गहन गन अहन अखेटकी, अटत गहन गन, गहन मतलब गंभीर, गहरा, गन मतलब जंगल, गहन गन मतलब घना जंगल, जंगल घने जंगल में गन अहन अहेटकी जाकर के आखेट करते हैं। आखेट मतलब अहन मतलब दिन भर, अहन मतलब दिन भर, आखेट की मतलब शिकार करते हैं। शिकारी क्या करता है? दिन भर जंगल में, घने जंगल में घूमता है और शिकार करता है। शाम को वो पशु मार के लाता है और फिर घर जा करके उसको पका के खाता है। तो किस लिए? पेट के लिए। तो घने जंगलों में वो अटत गहन गन, वो पूरे गहन गन जंगल में, घने जंगल में अहन मतलब दिन भर, आखेट की मतलब शिकार करता है। ऊंचे नीचे कर्म, कोई ऊंचे काम करता है तो भी पेट के लिए, नीचे काम, छोटे काम, गलत काम, ये सब किस लिए करते हैं? पेट के लिए। धर्म अधर्म करी, लोग धर्म भी करते हैं और अधर्म भी करते हैं, किस लिए? सिर्फ पेट के लिए। पेट ही को पचती बेचत बेटा बेटी, पेट ही को पचती, पचती मतलब मरते हैं, पेट के लिए ही मर जाते हैं, और जब नहीं कुछ करते तो अपने बेटा बेटी को भी बेच देते हैं। ये बच्चों, जब उस समय में अकाल पड़ा तो अकाल में बहुत बुरी दयनीय दशा हो गई थी। उस समय हमारे यहाँ मुगलों का राज था, हम पराधीन थे, और जो राजा महाराजा थे वो अपने मस्त रहते थे, खूब गाते बजाते, खाते पीते, मनोरंजन करते थे। जो आम जनता थी वो तड़प रही थी, परेशान थी, ना पानी बरसता था, ना खेत में अनाज होता था, खाने को नहीं था, लोग परेशान रहते थे। उस समय का वर्णन Tulsidas जी ने अपने इस Kavitavali में किया है। लोग कितने परेशान हैं, किसान, व्यापारी, बनिक मतलब वाणिज्य वाले, भिखारी जो है वो, भाट, जो चारण करते हैं, लोगों की सेवा करते हैं, प्रशंसा करते हैं, नट, चोर, ये सब क्या करते थे? पेट को ही पढ़ते, ये पेट के लिए ही पढ़ाई करते थे, पेट के बारे में जानकारी लेते थे, गुण गढ़त कुछ सीखते थे। वो किस लिए? पेट के लिए सीखते थे। पहाड़ों पर चढ़ जाते थे पेट के लिए, घने जंगलों में आखेट की मतलब शिकार करते थे पेट के लिए, ऊंचे नीचे कर्म, कोई ऊंचा काम भी करना हो तो पेट के लिए, नीचे काम भी करते थे मतलब छोटे काम भी करा करते थे। धर्म अधर्म करे, लोग अच्छे काम भी पेट के लिए, और जो बुराई करते हैं, जो पाप करते हैं, चोरी करते हैं, डकैती डालते हैं, वो किसके लिए? पेट के लिए। अंतिम उद्देश्य तो उनका वही है ना कि हम चोरी डकैती करें, किसी से लूटपाट करें और पैसा मिल जाए और फिर अपना पेट भरें। तो जो धर्म अधर्म है वो सब पेट के लिए है। अगर पेट ना होता तो ना धर्म होता ना अधर्म होता। तो सब कुछ कार्य किस लिए है? पेट के लिए। पेट ही की पचती, पेट ही को पचती, और पेट के लिए ही आदमी करते करते मर जाता है, यहाँ तक कि उसे अपने बच्चों को भी बेचना पड़ता है। किसके लिए? पेट के लिए। तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही थे। Tulsidas जी कह रहे हैं बुझाई एक राम घन श्याम ही थे। राम रूपी जो घन बादल, श्याम मतलब काले। अभी यहाँ दो अर्थ हैं उसके, राम और घनश्याम। घनश्याम मतलब कृष्ण के लिए भी आया है और यहाँ पर काले बादल के लिए भी आया है कि राम रूपी जो काले बादल हैं जब वो आएंगे यानी राम की कृपा होगी, आग बड़वागी ते बड़ी है आग पेट की, तभी वो हमारी जो बड़वाग्नि है वो बुझेगी, पेट की आग बुझेगी। बच्चों अग्नि तीन प्रकार की अग्नि कही जाती है, दावाग्नि, बड़वाग्नि और जठराग्नि। दावाग्नि जो जंगल में लगती है, बड़वाग्नि जो समुद्र में लगती है और जठराग्नि जो पेट में लगती है। तो जो पेट की आग है वो समुद्र में लगने वाली आग से भी बड़ी है। जंगल की आग को किसी तरह बुझाया जा सकता है, शांत किया जा सकता है, समुद्र में लगने वाली आग को शांत नहीं किया जा सकता, वो लगी रहती है, जब उस जब अपने आप बुझती है तो बुझती है। और पेट की आग तो उससे भी बड़ी है। अभी Tulsidas जी का कहना है कि आग बड़वागी ते बड़ी है आग पेट की, यानी पेट की आग जठराग्नि जो है वो समुद्र में लगी आग से भी बड़ी है। इसको कौन बुझा सकता है? इसको सिर्फ राम रूपी जो घनश्याम बादल आएंगे और ऊपर से प्रेम की कृपा की वर्षा करेंगे, तब हमारी ये अग्नि जो है वो शांत होगी। यानी भूख से तड़पते हुए लोगों को किसका सहारा था? उस एक ईश्वर का सहारा था कि वो ईश्वर आएगा और अपनी कृपा करेगा, हमको कुछ खाने को मिलेगा या ऊपर से वर्षा करेगा, तब हमारे खेतों में अनाज होगा और हमको खाने को मिलेगा, तब हमारी ये जठराग्नि जो है, पेट की आग जो है वो शांत होगी। ये किससे भी बड़ी है? बड़वाग्नि से। बड़वाग्नि मतलब समुद्र में लगने वाली आग, पानी पे आग लग जाती है बच्चों अपने आप, जंगल में घर्षण से अपने आप आग लग जाती है गर्मी के समय में, लेकिन पेट की आग जठराग्नि जो है वो सबसे बड़ी होती है। इसको शांत करना तब तक शांत नहीं होती जब तक इसमें कुछ खाना ना पड़े। और इसको कौन शांत कर सकता है? वो ईश्वर शांत कर सकता है। वो राम शाम शांत करेंगे जो घन श्याम यानी काले बादल के रूप में आएंगे और अपनी कृपा की वर्षा करेंगे, तब हमारी ये जठराग्नि। इसका प्रसंग देखिए, अगर आपको ये लिखने को आए तो आप प्रसंग लिखेंगे। <clears throat> प्रसंग में हम पाठ्य पुस्तक का नाम और कवि का नाम लिखते हैं। प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित Kavitavali के उत्तरकांड से उद्धृत है। इसके रचयिता Tulsidas हैं। इस कविता में कवि ने तत्कालीन सामाजिक और आर्थिक दुरावस्था का यथार्थ परक चित्रण किया है। उस समय जो हमारा समाज था उसकी क्या आर्थिक व्यवस्था थी, कैसी हालत थी, उसका चित्रण किया है। कुल तो व्याख्या देखिए। Tulsidas जी कहते हैं, इस संसार में मजदूर, किसान वर्ग, व्यापारी, भिखारी, चारण, नौकर, चंचल नट, चोर, दूत, बाजीगर आदि सब पेट भरने के लिए अनेक काम करते हैं। कोई पढ़ता है, कोई अनेक तरह की कलाएं सीखता है, कोई पर्वत पर चढ़ता है तो कोई दिन भर घने जंगल में शिकार की खोज में भटकता है। पेट भरने के लिए लोग छोटे बड़े कार्य करते हैं तथा धर्म अधर्म पर विचार नहीं करते। वो धर्म अधर्म भी कर लेते हैं अपने पेट भरने के लिए। पेट के लिए वो अपने बेटा बेटी को भी बेचने को विवश हो जाते हैं, मजबूर है लोग अपने बच्चों को बेचने के लिए। Tulsidas जी कहते हैं कि अब ऐसी आग भगवान रूपी बादल से ही बुझ सकती है, क्योंकि पेट की आग तो समुद्र की आग से भी बड़ी है। यहाँ क्या क्या है बच्चों? कवित छंद है आपका। इसमें समाज के यथार्थ का चित्र, सच्चाई का चित्रण किया है। कैसे आदमी भूख से तड़प रहा है, उस समय की आर्थिक दशा का, सामाजिक दशा का चित्रण किया है। यहाँ भाषा कौन सी है? ब्रज भाषा है। राम घनश्याम में रूपक अलंकार, राम रूपी घनश्याम नहीं है, राम ही घनश्याम है, राम ही घनश्याम है, बादल है वो। तो यहाँ पर रूपक अलंकार किया है, का प्रयोग किया है। और अनुप्रास अलंकार की तो छटा ही अलग है। का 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 की आवत किसबी किसान कुल भिखारी भाट चाकर चपल चोर चार चेटकी गुण गढ़त गहन गन, ये सब अनुप्रास अलंकार के उदाहरण हैं। दूसरा कविता देखिए बच्चों। खेत ना किसान को भिखारी को ना भीख बलि, बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सीध मान सोच बस, कहे एक एकन सो कहाँ जाई का करी। बेदहु पुराण कही लोकहु बिलोकियत, का करे सबे पे राम रावरे कृपा करी। दारिद दसानन दबाई दुनी दीन बंधु, दुरित दहन देख तुलसी हाहा करी। अभी कितना सुंदर लिखा है, इतना आसान नहीं है बच्चों इतना सुंदर कविता लिख देना। अभी यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि जो समय है उस समय क्या और किसी को कुछ काम काज ही नहीं मिल रहा है। अरे काम मिले, काम करे तो उसे पैसा मिले ना, काम ही नहीं है। खेत ना किसान को, किसान के पास खेत नहीं है, खेत छिन गए उसके, खत्म हो गए हैं। भिखारी को ना भीख, कोई भिखारी को भीख भी नहीं दे रहा। बलि बनिक को बनिज, बलि तक तो चढ़ नहीं रही है, कोई कहीं कोई बलि चढ़ाए तो कुछ भोजन मिल जाए। बनिक को बनिज, व्यापारी को व्यापार नहीं मिल रहा, ना चाकर को चाकरी, नौकर को नौकरी नहीं मिल रही। जीविका विहीन लोग, लोग जीविका विहीन हो गए, जीविका मतलब नौकरी के विहीन हो गए, बिना नौकरी के हो गए हैं।
जीविका विहीन लोग सीध मान सोचो, और सब बस मन में एक उनके दर्द ही दर्द भरा पड़ा है। सीधमान मतलब दुखी हो गए हैं, दुखी होकर के मन में सोच रहे हैं। क्या सोच रहे हैं? कहे एक एक अनसो, एक दूसरे से कह रहे हैं, हाय कहाँ जाई का करी, कहाँ जाएं, क्या करें, कुछ तो नहीं हो रहा, काम ही नहीं हो रहा, ना नौकरी मिल रही, ना भीख मिल रही, ना व्यापार मिल रहा है, ना कुछ चाकरी मिल रही है, क्या करें हम, कहाँ जाएं। पेट की आग जो है वो भड़क रही है, भूख के मारे तड़प रहे हैं लोग, लेकिन उनके पास काम काज कुछ नहीं है। वेदहु पुराण कही लोकहु विलोकिय। तभी Tulsidas जी कहने तो मैंने तो वेद पुराण सब देखा है, लोक विलोकित दुनिया में देखा है। क्या देखा है? साकरे सबे पे राम रावरे कृपा करे। ये जो साकरे यानी जब संकट आता है, साकरे मतलब जब संकट आता है, तो रावरे मतलब अपने, रावरे मतलब अपने, सबे पे राम, अपने राम जो है वो ही सब पर आकर के कृपा करेंगे। जब संकट की घड़ी आती तो कोई हमारा मदद करने वाला नहीं। कौन है उस समय हमारा? कहते हैं ना, जिसका कोई नहीं होता उसका तो खुदा होता है। तो इस समय कोई हमारी मदद नहीं कर सकता, केवल वो राम ही अपने हैं, वो ही आएंगे। रावरे, रावरे मतलब अपने राम कृपा करेंगे, कृपा करेंगे हमारे ऊपर, हमारे ऊपर, हमारे ऊपर प्रसन्न होंगे। साकरे पर, साकरे सबे पे राम रावरे कृपा करे, सबके ऊपर संकट आया है उस समय हमारे राम ही जो है वो हमारी मदद करेंगे। तो आखिरी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। दारिद दसानन, दसानन मतलब दस सर वाला राक्षस रावण, दरिद्रता का रावण, यहाँ पर इतना सुंदर मानवीकरण कर दिया, दरिद्रता को रावण बता दिया है। तो दरिद्रता रूपी रावण जो है वो दरिद्रता का रावण यानी रूपक अलंकार है, उपमा नहीं है, उपमा नहीं दी गई है, उसको वही बता दिया गया है। तो दरिद्रता का जो दसानन है, दरिद्रता का जो रावण है दस सर वाला, दबाई दीन दन दीन बंधु, दबाई दुनी दीन बंधु, वो दीन बंधु, दीन बंधु यानी ईश्वर, वही आएंगे और इस दरिद्रता के दानव का नाश करेंगे, दरिद्रता के दसानन को दबा देंगे, नाश कर देंगे, उसका वध कर देंगे। दुरित दहन देखी तुलसी हाहा करे। दुरित मतलब पाप, दहन मतलब जलते हुए। भगवान से कह रहे हैं दारिद्र दसानन दबाई दुनी दीन बंधु, हे ईश्वर, इस दरिद्रता के दशानन ने हम सबको दबा रखा है, जकड़ रखा है, दुनी दुगनी ताकत से जकड़ रखा है, मतलब हमको पकड़ लिया है। अब आओ और हमको कष्ट मुक्त करो। दुरित दहन दुख देखी तुलसी हा करे, और इनका दुख देखो और इनको दुख देख करके Tulsidas जी हाहाकार कर रहे हैं। हाहाकार मतलब दर्द से चीत्कार कर रहे हैं, हे ईश्वर, हे ईश्वर आओ, नहीं देखा जा रहा है, इनका दर्द नहीं देखा जा रहा। दुरित दहन, इनको दर्द में दहते जलते हुए नहीं देख पा रहा हूँ, हे दीन बंधु आओ और कृपा करो और इस दरिद्रता के दशानन को जिसने हमें दबोच रखा है, दबाई दुनी जिसने हमें दबोच रखा है, इससे हमको मुक्ति दे दो हे ईश्वर, अपनी कृपा हमारे ऊपर करो और हमको मुक्ति दे दो। क्या देखिए बच्चों, Tulsidas जी कहते हैं कि अकाल की भयानक स्थिति है। इस समय किसानों की खेती नष्ट हो गई है, उन्हें खेती से कुछ नहीं मिल रहा। कोई भीख मांगकर निर्वाह करना चाहे तो भीख नहीं मिलती, कोई बलि का भोजन भी नहीं देता, व्यापारी को व्यापार भी नहीं मिलता, नौकर को नौकरी नहीं मिलती। इस प्रकार चारों तरफ बेरोजगारी है। आजीविका के साधन ना रहने से लोग दुखी हो गए हैं। वो चिंता में डूबे, एक दूसरे से पूछते कहाँ जाएं, क्या करें। वेदों पुराणों में ऐसा कहा गया है और लोक में ऐसा देखा है कि जब जब संकट आया है तब राम तब तब राम ने कृपा करी है। हे दीन बंधु, इस समय दरिद्रता रूपी रावण ने समूचे संसार को त्रस्त कर रखा है, दबोच रखा है, अर्थात सब गरीबी से, भूख से पीड़ित हैं। आप तो पापों का नाश करने वाले हैं, चारों तरफ हाहाकार मच रही है। हे ईश्वर, आओ और हमारी दुखों को नाश करो। तो उम्मीद है समझ में आया होगा। दुरित दहन मतलब जो हमारी परेशानियां हैं उनको दहन करने वाले हो तुम, तो जलाने वाले हो, नाश करने वाले हो, हमारे पापों का नाश करने वाले हो। हे ईश्वर, तुम आओ और हमारे पापों का नाश करो और इस समय में दरिद्रता रूपी राक्षस से बचाओ। अभी तीसरा देखिए, जो कि है जो कि है सवैया। यहाँ चार पंक्तियां सवैये की हैं। इसमें Tulsidas जी अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं तो, तो राम का भक्त हूँ, तो राम का भक्त हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तो बिल्कुल सन्यासी हो गया हूँ, ना मुझे किसी से कोई मतलब है, ना मुझे कुछ चाहिए। क्या कहते हैं वो? धूत कहो अवधूत कहो, रजपूत कहो जुल्हा कहो को, काहू की बेटी से बेटा न ब्याहब, काहू की जाति बिगाड़ न सो, तुलसी सर नाम गुलाम है राम को, जाको रुचे सो कहे कछु ओ, मांग के खैबो मसीत को सोईबो, लेबो को एक न देबो को दो। पंक्तियां कितनी सुंदर हैं बच्चों। देखिए क्या कहते हैं वो, धूत कहो, धूत मतलब जिसने सब त्याग दिया हो, सन्यासी। मुझे तुम धूत कह दो, अवधूत कह दो, अवधूत मतलब सन्यासी कह दो, धूर्त मतलब मतलब मूर्ख, धूत मतलब धूर्त कहो, चाहे तुम मुझे मूर्ख कहो, चाहे तुम सन्यासी कहो। रजपूत मतलब चाहे राजपूत कह दो, चाहे जुलाहा कह दो, राजपूत उच्च जाति, जुलाहा मतलब नीची जाति। तो चाहे तुम मुझे मूर्ख कहो, चाहे सन्यासी कहो, चाहे तुम मुझे राजपूत कह दो, चाहे जुलाहा कह दो। काहू की बेटी से बेटा ना ब्याह, देखो मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे की ब्याह नहीं करना। यानी जब हम अपने बेटे का ब्याह किसी की बेटी से करके ले आते हैं तो उस बेटी का जात बदल जाती है। तो मुझे तो अपने बेटे का ब्याह नहीं करना है किसी की बेटी से, मैं तो किसी की जात बिगाड़ने वाला नहीं। तो तुम मुझे कुछ भी कहते रहो, मेरी जात से क्या मतलब है तुमको? जब मैं तुम्हारी बेटी से शादी नहीं कर रहा अपने बेटे की, तो तुम्हें क्या फर्क पड़ता है कि मैं धूर्त हूँ कि अवधूत हूँ, कि मैं जुलाहा हूँ कि राजपूत हूँ। तो वो कह रहे हैं ना तो मुझे किसी की बेटी से बेटे अपने बेटे की शादी करनी है, काहू की जाति बिगाड़ना सो, मुझे उसकी जात भी नहीं बिगाड़नी है।
अगर मैं नीची जाति का होऊंगा और किसी लड़की से शादी कर लूंगा बेटे की, तो वो लड़की भी निम्न जाति की होगी, तो मुझे उसकी जाति नहीं बिगाड़नी है। तो मुझे किसी की लड़की से विवाह नहीं करना अपने बेटे का, और ना मुझे उसकी जात बिगाड़नी है। तुलसी सर नाम गुलाम है राम को। मेरा तुलसी का जो सरनाम है, सरनाम मतलब जो नाम हमारा सरनेम लगता है, हमारे पीछे जो सरनाम लगा है वो क्या लगा है? राम का गुलाम। मेरा सरनाम क्या है? राम का गुलाम। तुलसी राम का गुलाम। तो मेरा तुलसी सर नाम गुलाम है राम को, मेरा सरनाम तो राम का गुलाम है। जाको रुचे सो कहे कछु, अगर तुम्हें कुछ और अच्छा लगता है तुम कुछ और बोल लो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा सरनाम, मैं तो इस नाम से प्रसिद्ध हूँ, मैं तो राम का सेवक हूँ, तो मेरा कोई सरनाम नहीं है। तुम्हें जो मन है वो बोलो, राजपूत बोलो, जुलाहा बोलो, मूर्ख बोलो, अवधूत बोलो, जो बोलना है बोलो। मांग के खेबो, मैं मांग के खा लेता हूँ, मुझे किसी से मांगने में शर्म नहीं आती। जब खाना होता है तो मैं एक भीख मांगता हूँ और खा लेता हूँ। मस्जिद में सोईबो, और मस्जिद में जाके सो जाता हूँ। मस्जिद मतलब मस्जिद, लेकिन यहाँ मस्जिद का मतलब हिंदू मुसलमान से मतलब नहीं है। मस्जिद मतलब ईश्वर का घर, ईश्वर का घर चाहे मंदिर हो चाहे मस्जिद हो। तो वो कह रहे हैं मांग के कि मैं मांग के खा लेता हूँ, ईश्वर के घर में जाके सो जाता हूँ। लेबो को एक न देबे को दो, ना मुझे किसी से लेना एक है न देना दो, ये मुहावरा है। लेना एक न देना दो मतलब मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है, मैं अपने में मस्त हूँ, ईश्वर की भक्ति में मस्त रहता हूँ। मुझे जो मिल जाता है भीख मांग के वो मैं खा लेता हूँ और मंदिर में ईश्वर के घर में सो जाता हूँ। ना मेरे पास बेटा है जो किसी की बेटी से शादी करूंगा, उसकी जात बिगाड़ूंगा। चाहे तो मुझे धूर्त कहो, चाहे अवधूत कह दो, चाहे राजपूत कह लो, चाहे जुलाहा कह दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा नाम क्या है, मेरी प्रसिद्धि किस बात से है? मैं राम का गुलाम हूँ, यही मेरा परिचय है और इसके अलावा मेरा कोई परिचय नहीं है। क्या देखिए, कभी समाज में व्याप्त जातिवाद और धर्म का खंडन करते हुए अभी एक बात कही क्यों? क्योंकि समाज में इतना जाति पात है, वो ऊंची जात, वो बड़ी जात, वो पंडित, वो शूद्र, वो वैश्य, उसका खंडन किया है उन्होंने। विरोध करते हुए ये लिखा है कि कहते हैं कि श्री राम का भक्त है, वो खंडन करते हुए क्या मैं तो श्री राम का भक्त हूं। कवि आगे कहता है कि समाज में चाहे मुझे धूर्त कहे, चाहे ये लोग मुझे बेवकूफ कहे, धूर्त या अवधूत कहे या सन्यासी पाखंडी कहें, कोई फर्क नहीं पड़ता। जुलाहा कहो, राजपूत कहो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे अपनी जाति या नाम की कोई चिंता नहीं, क्योंकि मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाह नहीं करना, ना मैं किसी की जात बिगाड़ने का शौक रखता हूँ। Tulsidas का कहना है कि मैं राम का गुलाम हूँ, उसमें पूर्णतः समर्पित हूँ, अतः जिसे मेरे बारे में जो अच्छा लगे वो कहे, चाहे जो कहे सो, यानी तुम्हें जो अच्छा लगता है वो कहो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं मांग कर खा सकता हूँ, मस्जिद में सो सकता हूँ, तथा मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है। मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं मांग के खा लूंगा, जो मिलेगा पेट भर लूंगा और ईश्वर के घर में सो जाऊंगा। मुझे किसी से लेना देना नहीं है।
लेना देना किससे? उस एक ईश्वर से। वही मेरा ईश्वर है, मैं उसके प्रेम में समर्पित हूँ। नहीं, कवि ने, कवि का समाज से कोई संबंध नहीं है, वह राम का समर्पित भक्त है। वो कह रहा है इस दीन दुनिया से, समाज से मुझे कुछ लेना देना नहीं, जहां पर छोटा बड़ा पंडित शूद्र वैश्य ये सब चल रहा है, यहाँ मुझे कोई मतलब नहीं, मैं उस ईश्वर का भक्त हूँ, मुझे बस उससे ही मतलब है। यहाँ बच्चों इसमें भी ब्रजभाषा का प्रयोग है। ये कौन सा छंद है? सवैया छंद है। यहाँ पर लेबे को एक देबे के न दो में एक मुहावरे का प्रयोग किया गया है, सुंदर मुहावरा है। यहाँ जो राम के साथ भक्ति दिखाई है वो कौन सी भक्ति है? Tulsidas हमेशा अपने आप को दास मानते थे। यहाँ पर सेवक भक्ति है, राम के साथ उनकी सेवक भक्ति, वो अपने आप को सेवक मानते थे, राम को स्वामी मानते थे। समाज में जो फैली कुप्रथाएं थी उनका खंडन करते हुए उन्होंने यहाँ पर लिखा कि मेरा कोई सरनाम, मेरी कोई प्रसिद्धि नहीं है, मेरा परिचय सिर्फ एक भक्त के रूप में, मैं राम का भक्त हूँ। तो बच्चों यहाँ पर हमारा ये Kavitavali उत्तरकांड खत्म होता है। दो कवित्त पढ़े, एक सवैया पढ़ा। अगर समझ में ना आए तो दोबारा फिर से रिपीट करके वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और इसका अगला पार्ट हम पढ़ेंगे पार्ट टू वीडियो में, जिसमें हम पढ़ेंगे लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप। वो भी लंबा है लेकिन हम वो बाद में पढ़ेंगे। तो अपनी पढ़ाई जारी रखिए और कमेंट करके मुझे बताइए बच्चों कि आपको समझ में आ रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।